दोस्तो ऐस्टोलिया की खिलाब चोते टीट्वेंटी मुकाबले में मैदान पर तुफाना या सूरिय कुमार यादब का जबगी सूरिय कुमार यादब ने ऐस्टोलिया के गैंद वाजों के पर खच्चे सुरा कर रख दिये और महज इतनी गैंदों में खेल डाली 146 रनों क तुफानी और विस्पोटक पारी तो दोस्तो आप भी देखना चाते हो सूरिय कुमार यादब की वहेंकर बल्ले बाजे का पूरा वीडियो देकिन दोस्तो उससे पहले अगर आप हमारे यूटूब चैनल को सस्क्राइब नहीं किया तो ज़रूर सस्क्राइब कीजिए क्य टीम ने अपना नाम कर लिया और अब फाइनली चोथा टीट्वेंटी मुकाबला खेला गया जिसमें ऐस्टूलिया के टीम ने पहले बल्ले बाजी करते वे 235 रन इसकोर बोड़ पर लगाए 6 विकेट खोने के बाद जिसमें सबसे ज़्यादा जोस इंगलिस ने 123 रनों की क्यूंकि 7 रन के स्कोर पर 3 विकेट गिट शुके थे उसके बाद मैदान पर तुफान देखने को मिला सूर्य कुमार यादव का सूरिय कुमार यादब ने औस्टोलिय के गैंद वाजों के परख़च्च से उरा कर रख दिये और महज 30 गैंदों का सामना करने के बाद 146 रनों की तुफानी और विस्पोटक पारे खेल डाली और इस सूरिय कुमार यादब 100% हरा हुआ मुकाबला इस मुकाबले को जिता कर इतिहास रच दिया